नमस्कार, मैं हूं शशि। संध्या सामाचार में आपका स्वागत है। आइए Jharkhand के दिन भर की खबर जानते हैं।
पारा शिक्षक धरना प्रदर्शन आज दिखाएंगे अपनी ताकत। पारा शिक्षकों के एक गुट टेट सफल सहायक अध्यापक संघ के आह्वान पर टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षक मंगलवार को राजभवन के समीप धरना प्रदर्शन करेंगे। टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षक संघ के वेतनमान व अन्य मांगों को लेकर आंदोलनरत हैं। पारा शिक्षकों ने कहा है कि वे एनसीटीई और एनईपी के तमाम मानकों को पूरा करते हुए सरकारी शिक्षक बनने की अर्हता रखते हैं। राज्य सरकार के महाअधिवक्ता ने भी इस मामले पर पूर्व में सरकार को लिखित राय सौंपी थी कि टेट उत्तीर्ण पारा शिक्षकों को वेतनमान देते हुए समायोजित किया जा सकता है। Jharkhand में सबसे प्रदूषित शहरों में Ranchi WHO का अलर्ट जारी। WHO द्वारा Jharkhand में प्रदूषण को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है। 2022 की प्रदूषण जांच रिपोर्ट के अनुसार सबसे अधिक प्रदूषित शहर में धनबाद को बताया गया, जबकि Jharkhand के 43 छोटे बड़े शहरों में Ranchi को पाँचवें नंबर पर बताया गया है। Ranchi के आबो हवा अब पूरी तरह से दूषित हो चुकी है। पर्यावरणविद नीतीश प्रियदर्शनी ने बताया है कि नगर निगम क्षेत्र में रहने वाले लोग घरों पर ही 10 सिगरेट के बराबर प्रदूषित धुआं अपने लंग्स में ले रहे हैं। यह शरीर के लिए काफ़ी हानिकारक है। इससे लोगों की उम्र लगभग 10 से 15 वर्ष घट जा रहे हैं। लोग प्रदूषित धुआं लेकर लंग्स से संबंधित बीमारियों के शिकार हो रहे हैं। इससे राज्य में लगातार लंग्स से संबंधित मामले तेजी से भी बढ़ रहे हैं। बता दें, Ranchi की हवा काफ़ी प्रदूषित हो गई है। इस दिशा में प्रदूषण बोर्ड द्वारा जल्द बड़े कदम उठाने चाहिए ताकि शहरवासियों को घातक बीमारियों से बचाया जा सके। सालखन मुर्मू ने जगरनाथ महतो के बयान पर साधा निशाना। आदिवासी सेंगेल अभियान के अध्यक्ष व पूर्व सांसद सालखन मुर्मू ने कहा है कि शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो गलत बयानी कर रहे हैं। उनका कहना है कि बिना किसी पत्र या गजट के कुर्मी को क्यों 1931 में एसटी सूची से बाहर किया गया। यदि कुर्मी एसटी नहीं है तो उनकी जमीन सीएनटी में कैसे है। श्री मुर्मू ने कहा कि मंत्री जगरनाथ महतो को ज्ञात होना चाहिए कि सीएनटी कानून की धारा छियालीस बी के तहत एससी और ओबीसी की भी जमीन की रक्षा के लिए सीएनटी में प्रावधान है। जगरनाथ महतो का दावा है कि हम 1950 के पहले तक एसटी में शामिल थे। यह दावा दमदार नहीं है। 1931 की जनगणना में भी अंग्रेजों द्वारा जारी सेंसस ऑफ इंडिया 1931 वॉल्यूम सात Bihar and Orissa part one report द्वारा डब्ल्यू जी लेसी में इंपीरियल टेबल 18 और 17 में इनका नाम नहीं है। उन्होंने कहा कि डब्ल्यू जी लेसी आईसीएस द्वारा सेंसस ऑफ इंडिया 1931 के अपेंडिक्स पाँच में वर्णित छोटा नागपुर के कुर्मी के पेज दो सौ तिरानवे और पेज दो सौ चौरानवे में लिखा है कि ऑल इंडिया कुर्मी क्षत्रिय कॉन्फ्रेंस मुजफ्फरपुर बिहार में उन्नीस सौ उनतीस को हुआ था।
सीएम Hemant पहुंचे कोडरमा, Sarkar aapke dwar में हुए शामिल। आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में सीएम हेमंत सोरेन शामिल होने कोडरमा पहुंचे। यहां उनका जोरदार स्वागत किया गया। इस कार्यक्रम में मंत्री आलमगीर आलम, सत्यानंद भोक्ता, बरही विधायक उमाशंकर अकेला, बरकट्टा विधायक अमित यादव व अन्य मौजूद हैं। मौके पर विधायक अमित यादव ने चलकुसा प्रखंड को कोडरमा में किए जाने की मांग की। वहीं कहा कि राज्य सरकार पत्थर व ढिबरा कारोबार को लेकर नियम शिथिल कर राहत दे। कोडरमा में हजारों लोग बेरोजगार हो गए हैं, उन्हें रोजगार मिले। उन्नीस सौ बत्तीस का खतियान लागू कर Hemant सरकार ने हर झारखंडी को पहचान देने का काम किया है। वहीं कार्यक्रम में बरही विधायक उमाशंकर अकेला ने कहा है कि भाजपा की कथनी और करनी में अंतर है। हेमंत सोरेन ने Jharkhand का सपना पूरा किया है। Jharkhand में जल्द खुलेगा कौशल विकास विश्वविद्यालय। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने कहा है कि युवाओं में कौशल विकास के लिए विश्वविद्यालय जल्द खोला जाएगा ताकि युवा प्रशिक्षित होकर दक्ष बन सके और रोजगार के विभिन्न आयाम में जौहर दिखा सके। बोकारो के बियाड़ा क्षेत्र में टेक्नोलॉजी सेंटर को मंजूरी मिल गई है। इससे रोजगार के नए आयाम विकसित होंगे, युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। साथ ही पचास हजार शिक्षकों की बहाली की जाएगी ताकि शिक्षण संस्थान बेहतर हो। हेमंत सोरेन सोमवार को बोकारो के सेक्टर पाँच स्थित पुस्तकालय मैदान में आयोजित आपकी योजना आपकी सरकार आपके द्वारा कार्यक्रम में बोल रहे थे। Ranchi में झमाझम बारिश। Jharkhand में मानसून वापसी का असर दिखने लगा है। राजधानी Ranchi समेत आसपास के इलाके में मंगलवार की सुबह हल्के मध्य दर्जे की वर्षा हुई। वहीं कई इलाकों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिली। सुबह से ही आसमान में घने बादल छाए हैं। मौसम विभाग के पूर्वानुमान के अनुसार बंगाल की खाड़ी में बन रहे चक्रवात का असर Jharkhand में दिख रहा है। दिन में भारी बारिश का अनुमान है। अभी कई इलाकों में तेज बारिश भी हो रही है। बता दें कि मौसम विज्ञान केंद्र Ranchi के वरीय वैज्ञानिक अभिषेक आनंद ने कहा था कि मानसून वापसी का 15 अक्टूबर तक का पूर्वानुमान रहा, लेकिन बंगाल की खाड़ी में बन रहे चक्रवात ने हालात बदल दिया। कुछ दिनों तक Jharkhand के सभी हिस्सों में वर्षा के संकेत हैं। दो करोड़ लेवी मांगने वाले तीन पीएलएफआई गिरफ्तार। तुपुदाना औद्योगिक क्षेत्र के आटा नूडल्स फैक्ट्री संचालक पवन सिंह से पीएलएफआई उग्रवादी संगठन के नाम पर दो करोड़ रुपए लेवी मांगने में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। सोमवार को एसएसपी की क्यूआरटी व हटिया डीएसपी राजा मित्रा के नेतृत्व में छापेमारी टीम ने पीएलएफआई से जुड़े तीन नक्सलियों को रिंग रोड के समीप नया सराय में घेराबंदी कर दबोच लिया है। मिली जानकारी के अनुसार पुलिस की दबिश से घबराकर तीनों नक्सली मंजूर आलम, तस्लीम अंसारी व बबलू Ranchi छोड़कर सुरक्षित ठिकानों पर भागने की फिराक में था। तकनीकी टीम को सूचना मिली कि तीनों ब्लू रंग के स्विफ्ट डिजायर कार से भागने की फिराक में हैं।
धनबाद नगर निगम देगा बिल्कुल मुफ्त पानी। छठ महापर्व में अब मात्र कुछ ही दिन शेष हैं, तैयारियां शुरू हो चुकी है। तालाबों की साफ सफाई भी हो रही है। लोगों ने छठ घाट घेरना भी शुरू कर दिया है। इस बीच नगर निगम ने छठ व्रतियों को बड़ी राहत दी है। पहली बार नगर निगम छठ व्रतियों को विशेष सुविधा देने जा रहा है। छठ तालाबों पर भीड़ भाड़ देखते हुए कई छठ व्रती अपने घर की छत, आंगन और गली मोहल्ले के मैदान में छठ घाट बनाते हैं। इस दौरान पानी की मांग अधिक रहती है। इस समस्या का समाधान नगर निगम ने निकाल लिया है। नगर निगम ऐसे सभी छठ घाटों के लिए निःशुल्क पानी का टैंकर उपलब्ध कराएगा। इनके लिए नगर निगम ने टोल फ्री नंबर एक आठ डबल जीरो आठ नौ जीरो चार एक छः जीरो और कार्यालय में आवेदन कर सकेंगे। इसके बाद ही पानी का निःशुल्क टैंकर उपलब्ध होगा। दीपावली छठ में पार्सल बुकिंग बंद। यात्रीगण ध्यान दे, आपके लिए जरूरी खबर है। बता दें, दीपावली और छठ के दौरान आपका कोई सामान न तो दिल्ली आएगा और न ही दिल्ली से कोई सामान लाया जा सकेगा। यात्रियों की अत्यधिक भीड़ के मद्देनजर रेलवे ने 21 से 29 अक्टूबर तक विभागीय पार्सल की बुकिंग पर रोक लगा दी है। 23 से 29 अक्टूबर तक न तो पार्सल चढ़ाया जाएगा और न ही उतारा जाएगा। बता दें, नई दिल्ली, दिल्ली, दिल्ली सराय रोहिला और आनंद विहार टर्मिनल में यह व्यवस्था 21 अक्टूबर से प्रभावी हो जाएगी। उत्तर रेलवे ने इससे जुड़ा आदेश जारी कर दिया है। धनबाद रेल मंडल में भी पत्र पहुंच चुका है। बता दें, दिल्ली और आसपास में होने वाले अप्रवासी दीपावली और छठ के दौरान बड़ी संख्या में घर वापसी कर रहे हैं। इस वजह से स्टेशन पर यात्रियों का दबाव पहले से कई गुना बढ़ गया है। पार्सल लोड और अनलोड करने के दौरान यात्रियों को परेशानी हो सकती है। 1932 खतियान के लिए विशेष सत्र बुलाएगी सरकार। 1932 खतियान आधारित स्थानीय नीति तय करने के लिए सरकार विधानसभा का विशेष सत्र बुलाएगी। यह घोषणा खुद मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन कर चुके हैं। किसी भी हाल में 1932 खतियान नीति को लागू किया जाएगा, इसके लिए हम अडिग हैं। यह बातें शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो ने कही। वह सोमवार शाम स्टील गेट में झामुमो के पूर्व जिलाध्यक्ष मनिंद्रानंद मंडल की पुण्यतिथि पर आयोजित श्रद्धांजलि सभा को संबोधित कर रहे थे। बता दें, मनिंद्र नाथ मंडल की पुण्यतिथि पर उनकी समाधि पर माल्यार्पण करने के लिए नेताओं एवं आम लोगों का दिन भर जमावड़ा लगा रहा। गोल्डन गर्ल आशा किरण बारला के घर प्रशासन ने पहुंचाया टीवी सेट। कुवैत में आयोजित एशियन यूथ चैंपियनशिप में झारखंड के गुमला की नेशनल एथलीट आशा किरण बारला ने 800 मीटर रेस में स्वर्ण पदक जीता है। इस पल को परिजनों के लिए यादगार बनाने के लिए प्रशासन ने भी सहायता की और उनके घर टेलीविजन के साथ सेट टॉप बॉक्स भी पहुंचाया। बता दें कि एशियन यूथ चैंपियनशिप का आयोजन कुवैत में 13 से 16 अक्टूबर तक किया गया था। शनिवार रात फाइनल राउंड में आशा ने 800 मीटर की रेस दो छः उनासी सेकेंड में पूरा कर गोल्ड मेडल जीता है।
लोहरदगा में सीसीटीवी पर गोबर पोत एटीएम तोड़कर निकालने लगे रुपए। Jharkhand के लोहरदगा में एटीएम चोरों का हैरतअंगेज कारनामा देखने को मिला है। बता दें, चोरों ने 17-18 अक्टूबर की रात करीब दो बजकर तीस मिनट पर लोहरदगा शहर के ब्लॉक मोड़ में एक्सिस बैंक के एटीएम केबिन में घुसकर सीसीटीवी कैमरे पर गोबर पोत दिया। इसके बाद एटीएम तोड़कर पैसे चुराने की कोशिश की। हालांकि चोर अपने मंसूबे में कामयाब नहीं हो सके, लेकिन पकड़े जाने के डर से सीसीटीवी पर गोबर पोत कर कारनामा सबको हैरान कर रहा है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.